दोस्तों, हम में से लगभग सभी लोगों ने कहीं ना कहीं पर Mutual Fund का नाम ज़रूर सुना है, फिर चाहे वो नाम टीवी पर सुना हो चाहे इंटरनेट पर। और उस एडवर्टाइजमेंट में हर वक्त यह बताया जाता है कि Mutual Fund Investment का सबसे बेस्ट तरीका है और Mutual Fund sahi hai। लेकिन इन सब के बावजूद भी हम लोग ये डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि क्या Mutual Fund में इन्वेस्ट करना सही है या नहीं, जिसका सबसे बड़ा रीज़न यह है कि हमें Mutual Fund के बारे में कंप्लीट नॉलेज नहीं होती है। और जब तक हमें इस बात की जानकारी ना हो कि हम जहां पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं क्या वह स्कीम या फंड बिल्कुल सही है या नहीं, वह स्कीम या फंड कैसे काम करता है, तब तक हमें अपने हार्ड अर्न मनी को कहीं भी नहीं लगाना चाहिए। इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको Mutual Fund क्या होता है, Mutual Fund कैसे काम करता है, Mutual Fund के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इन सभी के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं, ताकि आपको Mutual Fund के बारे में बेसिक जानकारी मिल सके और आप खुद यह डिसाइड कर सके कि क्या हमें Mutual Fund में Investment करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, Mutual Fund एक ऐसा फंड है जो एसेट्स मैनेजमेंट कंपनीज एएमसी द्वारा मैनेज किया जाता है, जिसमें ये कंपनीज हम जैसे कई सारे छोटे-छोटे इन्वेस्टर से पैसा लेकर अपने पास जमा करती है और फिर उस पैसों को स्टॉक, बॉन्ड्स और शॉर्ट टर्म डेप्ट जैसी सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करती है। और फिर कंपनी या फंड मैनेजर के द्वारा जो रिटर्न जनरेट होता है तो उन रिटर्न में से कुछ हिस्सा अपने पास रख के बाकी सारा प्रॉफिट अमाउंट सभी छोटे-छोटे इन्वेस्टर में बांट देती है। मतलब यह है कि हमें बस एक अच्छी Mutual Fund चूज़ करनी है। इसके बाद हमें उस Mutual Fund में एसआईपी के जरिए या फिर लमसम अमाउंट में पैसा इन्वेस्ट करना है, जिस फंड में सिर्फ हमारा पैसा ही नहीं बल्कि हमारे जैसे हज़ारों लाखों इन्वेस्टर का थोड़ा-थोड़ा पैसा लगा हुआ रहता है और उस पैसों को मैनेज करने का काम उस फंड के मैनेजर्स का होता है। और जो भी फंड के मैनेजर्स होते हैं वो काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं और उन्हें मार्केट के काफ़ी नॉलेज होती है, जिस वजह से वे लोग डिसाइड कर पाते हैं कि उन्हें पैसे कब, कहाँ और किस जगह में इन्वेस्ट करना है और हमारे पैसे को वे लोग डाइवर्सिफाइड करके अलग-अलग सेक्टर्स में लगाते हैं। तो ये तो भी Mutual Fund के बारे में बेसिक सी जानकारी है। अब हम लोग Mutual Fund में इन्वेस्ट करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं इसको समझ लेते हैं। लो रिस्क, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट करना रिस्क फ्री है। रिस्क तो यहाँ भी है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा कम है। थोड़ा सा कम इसलिए क्योंकि यहाँ पर फंड मैनेजर्स किसी एक सेक्टर्स या शेयर्स या किसी एक जगह में हमारा पैसा इन्वेस्ट नहीं करते हैं, बल्कि वे लोग हमारे पैसों को एक साथ कई सारे जगह में इन्वेस्ट करती है, जिस वजह से किसी एक सेक्टर्स या किसी एक जगह में लॉस हो भी जाता है तो उस लॉस का जो पैसा अदर सेक्टर में लगा हुआ है तो वहाँ से जो प्रॉफिट जनरेट होता है तो वहाँ से इस लॉस का पैसा रिकवर हो जाता है।
No need to become expert in finance sector. ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको Mutual Fund में इन्वेस्ट करने के लिए फाइनेंशियली एक्सपर्ट होना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ आपको खुद से किसी भी तरह का डिसीज़न नहीं लेना है कि आपको कहाँ और कितना पैसा लगाना है, कितने टाइम के लिए लगाना है, कब आपको एग्जिट करना है, कब आपको एंट्री करना है। ये सारा डिसीज़न आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जगह ये सारे डिसीज़न उस फंड के मैनेजर्स द्वारा लिया जाता है। आपकी मेहनत बस एक अच्छे से Mutual Fund को चूज़ करने में लगेगी। Invest in small amount. Mutual fund में पैसा इन्वेस्ट करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको कोई बहुत बड़ा अमाउंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो यहाँ पाँच हज़ार या दस हज़ार की अमाउंट से भी Mutual Fund में Investment शुरू कर सकते हैं। एसआईपी का फ़ायदा। Mutual Fund में इन्वेस्ट करने के दो तरीके हैं। Number one, lump sum amount. इसमें आप एक ही बार में एक बड़ा अमाउंट लगा सकते हैं। वो बड़ा अमाउंट तीन हज़ार भी हो सकता है और वो बड़ा अमाउंट एक लाख भी हो सकता है। और वहीं सेकंड तरीका एसआईपी की बात करें तो एसआईपी जिसका full form systematic investment plan होता है, आप यहाँ पर एसआईपी के जरिए भी Investment शुरू कर सकते हैं। एसआईपी में होता यह है कि आपको एक Mutual Fund चूज़ करके उसमें आपको हर महीने छोटे-छोटे अमाउंट को ऐड करना होता है। वो छोटे से अमाउंट सौ रुपये महीने की भी हो सकती है। बस आपको जो भी अमाउंट आपने चूज़ किया है उस अमाउंट को आपको हर महीने पे करना पड़ेगा। कंपाउंडिंग ग्रोथ का फ़ायदा। Mutual Fund में इन्वेस्ट करने का सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो ये है कि आपको यहाँ पर कंपाउंडिंग ग्रोथ का बेनिफिट मिल जाता है। ये एक ऐसी फ़ायदेमंद चीज़ है जिसकी वजह से लोग और बड़े-बड़े बिजनेसमैन भी Investment करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, होता ही है कि जब भी हम कहीं पर भी किसी भी जगह में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ हमें हमारे Investment अमाउंट पर प्रॉफिट मिलता है। लेकिन जब हमारे प्रॉफिट अमाउंट से भी प्रॉफिट मिले तो इसे ही कंपाउंडिंग ग्रोथ कहते हैं और यह फ़ायदा हमें Mutual Fund में इन्वेस्ट करने से मिल जाता है। तो अब तक की दी गई जानकारी से आपको Mutual Fund क्या है, साथ ही Mutual Fund में Investment करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये समझ में आ गया होगा। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट सवाल ये आता है कि क्या Mutual Fund में इन्वेस्ट करना सही है? तो दोस्तों, Mutual Fund बाजार से जुड़े निवेश है और इस तरह से वे कभी भी पूरी तरह से सुरक्षित नहीं हो सकते हैं। मतलब ये कि इकोनॉमिकली अगर कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो इससे आपके Mutual Fund में लगाया हुआ पैसा रिस्क में आ सकता है। हालाँकि रिस्क को कम करने के लिए इन पर कई तरह के नियम लागू किए गए हैं और Mutual Fund में पैसा कई क्षेत्रों में निवेश किया जाता है, जिस वजह से एक साथ हर जगह के फेल होने की गुंजाइश काफ़ी कम होती है। तो इसलिए अगर आप Mutual Fund में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आप कम पैसों से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, इसके रिटर्न और फ़ायदे को देखते हुए कभी भी आप अपना सारा पैसा या बहुत बड़ा अमाउंट इसमें ना लगाएं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आप Mutual Fund या Investment से जुड़ी और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो ऐसे में आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।